और मंत्री जी को इस तरह की थ्रेट देना कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। इससे पहले भी लोगों ने मंत्री जी को घेरा, उनके अगेंस्ट नारे लगाए।
ये गंभीर मामला है ये कि केंद्रीय मंत्री को उनके निवास पे लाइन लाइन पे फ़ोन आना और धमकी भरी बातें करना।
कि मैं चिराग पासवान का आदमी बोल रहा हूँ और इस करके मंत्री जी को इस बात से गुस्सा आया।
वो अपने आप को कहते तो है कि एनडीए में है, मगर वो एनडीए की भाषा नहीं बोल रहे हैं, वो इंडिया की भाषा बोल रहे हैं। हम एक लाइन में अगर हमसे आप बात करेंगे तो हम यही कहेंगे कि वो महागठबंधन की भाषा बोल रहे हैं, वही बात कर रहे हैं जो महागठबंधन के लोग करते हैं।
दोस्तों नमस्कार, मैं विकास, आप देख रहे हैं जस्ट टीवी इंडिया और इस समय मैं लुटियन जोन दिल्ली में मौजूद हूं, जहां तमाम नेता और मंत्री रहते हैं। बिहार से एक खबर आती है, पशुपति कुमार पारस जी जो कि भारत सरकार में कैबिनेट मंत्री हैं इस समय, उनको धमकी दी जाती है। सरकार के मंत्री को धमकी मिलना बड़ी बात है भारतीय जनता पार्टी के। जी क्या कहना चाहेंगे?
मेरा ये कहना है कि जिसने भी ये धमकी दी है बहुत गलत बात है, ऐसा होना नहीं चाहिए। एक मंत्री को धमका धमकी देना कोई इतनी इजी काम नहीं है। जो भी धमकी दे रहा है वो इसके फल पाने का याद करेगा कि किस तरीके से मैंने बोला था और क्यों बोला था। और मंत्री जी को इस तरह की थ्रेट देना कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। इससे पहले भी लोगों ने मंत्री जी को घेरा, उनके अगेंस्ट नारे लगाए और चूहड़मल में जब गए वहाँ भी इनके लिए उल्टा सीधा लोगों ने बोला, काले झंडे दिखाए, तो ये सब कुछ ठीक नहीं है।
सर क्या कहेंगे, अभी जो नाम आ रहा है इसमें कहीं ना कहीं चिराग पासवान का नाम आ रहा है कि उनके आदमियों के द्वारा धमकी दी गई है। जी
जैसा कि हमें पता लगा है कि मंत्री जी के यहाँ जो घर का फ़ोन है उसके ऊपर धमकी आई है और उसने बोला भी है कि मैं चिराग पासवान का आदमी बोल रहा हूँ और इस करके मंत्री जी को इस बात से गुस्सा आया कि इस तरीके की जो ओछी हरकत है ये समाज के लिए ठीक नहीं है।
तो ऐसे में देखिए आफाक सलानी साहब मेरे साथ इस समय मौजूद हैं और क्या कहेंगे सर, इस तरीके की धमकी देना?
जो व्यक्ति भी फ़ोन करने वाला है किसी के सह पे ही कर रहा है, उसने किया है। रात में जब फ़ोन आया और फ़ोन पे जिस तरह की बातें उसने रखी है फ़ोन पे, ये एक ओछी राजनीति के साथ साथ किसी न किसी का सह उस पर दिखता है। और मैं यही चाहूँगा अपने देश के गृह मंत्री जी से मेरा अनुरोध रहेगा कि इसकी जांच की जाए और जांच के साथ साथ हमारे जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, जो एक केंद्रीय मंत्री भी हैं, उनकी सुरक्षा भी सुनिश्चित की जाए, क्योंकि एक गंभीर मामला है ये कि केंद्रीय मंत्री को उनके निवास पे लाइन लाइन पे फ़ोन आना और धमकी भरी बातें करना, इससे पूर्व भी बिहार में दो बार इस तरह की घटनाएं हुई हैं, जिसकी लिखित शिकायत स्थानीय स्तर पर की गई है और हम सारे पार्टी के लोग जितने भी कार्यकर्ता मांग करते हैं अपने गृह मंत्री जी से कि इसकी जांच जो है जल्द से जल्द की जाए और संबंधित जो भी व्यक्ति है उसको सज़ा दी जाए।
क्या कहेंगे जो मंत्री साहब का जो ग्राफ बढ़ता जा रहा है लगातार, अभी कई सांसद पार्टी के राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी में और उनका जो ग्राफ लगातार बढ़ रहा है, जो हजारों लाखों की भीड़ बिहार में उमड़ रही है जहाँ जहाँ वो रैली कर रहे हैं, क्या उसी का डर तो नहीं सता रहा है कहीं चिराग पासवान को कि इस बार पत्ता पूरा साफ होने वाला है?
नहीं नहीं, आप सब लोग इसको बड़ी गंभीरता से लें और समझें। आपने ग्राफ की बात कही है, ग्राफ की बात नहीं है, बल्कि चिराग पासवान जो जो भी बात बोल रहे हैं वो अपने आप को कहते तो है कि एनडीए में है, मगर वो एनडीए की भाषा नहीं बोल रहे हैं, वो इंडिया की भाषा बोल रहे हैं। ये इंडिया गठबंधन बनाया गया है और ये जो महागठबंधन की बात जो है ना, वो जो बिहार में आप देख रहे हैं, ये उसकी भाषा बोल रहे हैं, ये उनके इशारे पे ये बातें कर रहे हैं। जो उनके जितने भी बयान को उठा करके आप देखेंगे तो उसमें आपको ये दिखेगा कि वो कहीं पर एनडीए और एनडीए की बात नहीं करते हैं। वो आज जो ये धमकी भरा फ़ोन आया है, ये कहीं ना कहीं पर बिहार में जो अराजकता फैली हुई है, जगह जगह पे जो क्राइम हो रहा है और जिसमें बिहार सरकार नाकाम हो रही है, उस उसी कड़ी में एक कड़ी ये भी दिख रही है। तो आप कह सकते हैं ये कि ये जो
सर मोदी के हनुमान हैं।
नहीं, आप आप भी कह लीजिएगा, कोई भी व्यक्ति कह लेगा हनुमान है, मगर हनुमान बन जाना और फिर उनके आचरण को अपने अंदर उतारते हुए दिखना धरातल पे, ये भी तो ज़रूरी है ना। वो कहीं नहीं दिखता है। हम एक लाइन में अगर हमसे आप बात करेंगे तो हम यही कहेंगे कि वो महागठबंधन की भाषा बोल रहे हैं, वही बात कर रहे हैं जो महागठबंधन के लोग करते हैं।
चलिए, तो देखिए ये राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के दो नेता इस समय मेरे साथ मौजूद थे। तमाम बातें आपने सुनी हैं और एक बड़ा ग्राफ जो है राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी का लगातार बढ़ता जा रहा है और पूरा बिहार जो है इस समय वही बोल रहा है जो पशुपति कुमार पारस जी इस समय बोलते हैं और उनके भाषण लगातार जो है वायरल हो रहे हैं।
उनका ऑलरेडी पहले ही से ही ग्राफ बढ़ा हुआ है। पूरे बिहार के अंदर उनकी मान्यता है और लोग उन्हें जानते हैं और काम करने की जो उनकी शैली है उसकी बराबरी करना हर एक के बस की बात नहीं है। चप्पे चप्पे का उनको ज्ञान है, पूरे पटना के अंदर किसी से भी पूछ सकते हैं बिहार के अंदर कि पशुपति कुमार पारस क्या चीज़ है, वो आपको बता देंगे कि संगठन में कैसे काम करते हैं और कैसे क्या करते हैं, वो उनको सारी नॉलेज है। ये कोई नई बात नहीं है जो उनका ग्राफ बढ़ रहा है, उनका पहले से ही ग्राफ बहुत बढ़ा हुआ है।
तो लगातार आपको बता दूं मैं, जब रामविलास पासवान जी दिल्ली में संसद और तमाम दिल्ली से पूरे देश की राजनीति करते थे, उस समय पशुपति कुमार पारस जी दलित सेना और तमाम पार्टी की गतिविधियों को देखते थे। जमीनी स्तर के नेता हैं वो, और इस तरीके की धमकी मिलना बड़े सवाल उठाती है शासन और प्रशासन पर। आपकी राय क्या है? अपनी राय कमेंट में ज़रूर दें।